Hello students, welcome back to my channel. मेरा नाम है meena malik और आपका मेरे यूट्यूब चैनल study lover पर स्वागत है। तो जैसे कि लास्ट क्लास में हमने डिस्कस किया था 2.3 एक्सरसाइज जो हमारी पॉलिनोमियल है टेंथ क्लास के चैप्टर की, पॉलिनोमियल जो हमारा चैप्टर है उसकी जो 2.3 एक्सरसाइज थी उसको हम करने के लिए हम पहले अब हमारे जो Example थे वो डिस्कस कर रहे थे। तो यहाँ पे हमने सिर्फ सिक्स्थ और सेवन्थ जो हमारा Example था वो यहाँ पे सोल्व कर लिया था। अब आज हम डिस्कस करेंगे हमारा एट्थ और नाइन्थ Example. तो चलिए देखते हैं इसके अंदर क्या होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट क्या दी हुई है कि हमें डिवाइड करना है यहाँ पे three x square minus x cube minus three x. चलिए अब हम यहाँ पे लिख लेते हैं three x square minus x cube minus three x, ठीक है। तो अब थ्री एक्स आगे क्या है, plus five by x minus one minus x square. तो हमें ये जो हमारी इक्वेशन है, जो एक हमारी क्यूबिक इक्वेशन है, जैसे कि हमें पता चल रहा है यहाँ पे x raise to power three हमारी मैक्सिमम है और हमें डिवाइड करना है इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन से। तो इसको हम कैसे सोल्व करेंगे अब वो देख लेते हैं। तो जैसे यहाँ पे हमें क्या सीन हो रखा है यहाँ पे कि जो हमारी ये इक्वेशन है ये हमारी क्या है, एक स्टैंडर्ड इक्वेशन नहीं है। हमें पता है कि स्टैंडर्ड इक्वेशन हमारे पास क्यूबिक कैसी होती है, वो हमारे पास कुछ इस फॉर्म में आती है, P Q x square plus R x plus यहाँ पे एस, ठीक है, कुछ इस फॉर्म में हमें मिलती है। मीन्स वहाँ पे जो हमारी पावर्स हैं वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में चल रही होती हैं कि पहले हम क्यूबिक इक्वेशन फिर सेकंड वाली आएगी। मीन्स यहाँ पे देखो थ्री टू वन और विदाउट जो हमारा एक्स है उसके, विदाउट variable के, या मीन्स हम बोल सकते हैं यहाँ एक्स की पावर जीरो है। तो अब यहाँ पे स्टैंडर्ड इक्वेशन तो है नहीं, तो हम क्या करेंगे, इसको पहले अरेंज करेंगे स्टैंडर्ड इक्वेशन की फॉर्म में। तो अब हमें क्या बनाना है, यहाँ पे अरेंज करनी है। तो जब हमने अरेंज किया तो हमारे पास आया x raise to power three plus three x square minus three x plus five, और इसको हमें डिवाइड करना है। एक्स डिवाइड किससे करना है, जो ये है, ये हम यहाँ पे लिख लेते हैं एक बार, minus x square minus plus x plus minus one. ये हमारी क्या आ गई, अब एक स्टैंडर्ड जनरल फॉर्म आ गई जिसके अंदर हम रिप्रेजेंट करते हैं क्यूबिक इक्वेशन को। तो अब हमें क्या करना है, इसको डिवीजन एल्गोरिथम की हेल्प से हमें यहाँ पे इसके फैक्टर फाइंड आउट करने हैं। तो यहाँ पे देखिए, अब हम इसको यहाँ पे वेरीफाई भी करेंगे कि हमारा डिवीजन एल्गोरिथम ठीक है या नहीं है। डिवीजन एल्गोरिथम हमारे पास क्या होता है, जिसके अंदर हम ये लिखते हैं कि जो हमारा डिवाइडेंड है, मीन्स जिसको हम डिवाइड कर रहे होते हैं, ठीक है, वो इक्वल आएगा डिवाइज़र Divisor into quotient, divisor into quotient, और साथ में हमारे पास यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन प्लस में क्या आता है, प्लस में आता है रिमाइंडर, ठीक है। प्लस में क्या आएगा हमारे पास यहाँ पे, रिमाइंडर आएगा। तो इसको भी वेरीफाई हमें करना है यहाँ पे। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे डिवीज़न डिवाइड कर लेते हैं इसको। तो हम यहाँ, हमने यहाँ पे लिख लिया एक्स की cube three x square minus three x plus five, और अब हम इसको डिवाइड कर देते हैं इस टर्म से। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना होता है, सबसे फर्स्ट स्टेप हमारा क्या होता है कि जो भी हमारा डिवाइडर होता है, डिवाइज़र होता है, उसके कोफिशिएंट को हमारी जो इक्वेशन है उसके कोफिशिएंट के इक्वल करना होता है, कोफिशिएंट को भी और वेरिएबल्स की पावर को भी। तो यहाँ पे हमारा कोफिशिएंट तो सेम ही है, यहाँ पे वन है तो यहाँ पे वन है, लेकिन अगर हम वेरिएबल की बात करें तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर है लेकिन यहाँ पे एक्स की पावर थ्री है। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्स के साथ इसको मल्टीप्लाई करवा देंगे, क्योंकि हमारे यहाँ से क्या होएगा, जो वेरिएबल है उसकी पावर हमारी सेम आ जाएगी। तो हमने यहाँ पे x लिख दिया और यहाँ पे x के साथ जब इसको मल्टीप्लाई करवाएंगे, यहाँ रफ वर्क कर लेते हैं हम साथ में, ठीक है, जो आपको अच्छे से यहाँ पे समझ में आएगा कि हमने किया क्या है यहाँ पे। तो minus x square plus x minus one into यहाँ x से हम मल्टीप्लाई करवा रहे हैं। तो अब हमें पता है कि यहाँ मल्टीप्लाई जब करवा रहे होते हैं तो यहाँ पे जो हमारा ये जो टर्म है ये इन तीनों के साथ मल्टीप्लाई होगी। तो पहले ये इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे एंड then इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले फर्स्ट टर्म के साथ मल्टीप्लाई की तो यहाँ पे आया एक्स की क्यूब, सेकंड के साथ किया तो यहाँ से आया एक्स स्क्वेयर, थर्ड से किया तो यहाँ से आया एक्स। अब जो ये टर्म जो आई है हमारी मल्टीप्लाई करवाने के बाद उसको हम यहाँ पे सब्सिट्यूट करेंगे, ठीक है। तो अब हमने यहाँ पे पुट कर देना इसको एक्स स्क्वेयर माइनस एक्स। अब इसको हम करेंगे कैंसिल। अब जब हम माइनस कर रहे होते हैं, जैसे हमने हमारे पास है टू एक्स प्लस फाइव और हमें माइनस करना है उसमें से seven plus five, seven x plus five, तो इनके साइन क्या होंगे, चेंज होंगे माइनस की वजह से। ऐसे ही क्या होगा, इनके जो साइन है वो चेंज हो जाएंगे। तो इसके साइन चेंज होगा तो ये बनेगा हमारा पॉजिटिव, ये बनेगा नेगेटिव और ये बनेगा पॉजिटिव। जो इनके साइन होते हैं उसके अपोजिट बन जाते हैं यहाँ से। तो अब यहाँ पे ये चीज़ तो हमारी कैंसिल हो गई, लेकिन ये हमारे पास क्या है थ्री एक्स स्क्वेयर और यहाँ से बच गया हमारे पास एक्स स्क्वेयर, ये माइनस का है तो थ्री में से वन गया तो ये हमारे पास बचेगा टू एक्स स्क्वेयर। ये हमारे पास माइनस है, ये हमारे पास प्लस है, तो इसमें यहाँ से हमारे पास क्या बचेगा माइनस का टू एक्स, वहाँ से बचेगा फाइव, ठीक है। तो अब हमारे पास ये टर्म यहाँ तक आ चुकी है। अब हमें क्या काम करना है, अब करना है हमें इसके, अब यहाँ पे देखो हमारे पास वेरिएबल की जो पावर है वो सेम है यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, लेकिन क्या डिफरेंस है, यहाँ पे हमारे पास जो कोफिशिएंट है वो टू है, यहाँ पे माइनस वन है। तो हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, इसमें प्लस का करना पड़ेगा, इसको प्लस टू एक्स स्क्वेयर करना पड़ेगा। तो अब हमारे पास है minus x square plus x minus one, तो इसको हम क्या करेंगे, माइनस टू से मल्टीप्लाई करवाएंगे। माइनस टू से मल्टीप्लाई क्यों करवा रहे, क्योंकि ये पॉजिटिव करना है, तो ये आएगा plus two x square, minus minus plus हो जाता है, और फिर यहाँ पे आएगा माइनस टू एक्स और यहाँ पे आएगा प्लस टू, ठीक है। तो अब ये जो वैल्यू आई है ये हम यहाँ पे रख देंगे और जो हमारा माइनस टू था वो हमने यहाँ पे रख दिया। तो यहाँ से आया हमारे पास two x square minus two x plus two. अब हमें पता है कि माइनस करने के बाद क्या करने पड़ते हैं, साइन चेंज करने पड़ते हैं, तो यहाँ पे भी हम साइन चेंज करेंगे। तो माइनस, ये माइनस का था ये प्लस, ये प्लस का था ये माइनस, ये इसके साथ कैंसिल हो गया, ये भी इसके साथ कैंसिल हो गया। तो यहाँ से क्या हुआ, फाइव में से टू गया, तो यहाँ पे हमारे पास कितना बचा, थ्री। अगर हम यहाँ पे डिवीज़न एल्गोरिथम लगा के देखें तो क्या आना चाहिए कि जो three x square minus x raise to power three minus three x plus five equal आना चाहिए जो हमारा डिवाइज़र है, डिवाइज़र क्या है, minus x square plus x minus one, और क्योसेंट हमारा क्या आया, माइनस एक्स माइनस टू, और रिमाइंडर हमारा क्या आया, थ्री। तो ये इसके इक्वल आनी चाहिए जब हम इसको मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको वेरीफाई कर लेते हैं कि क्या इसके इक्वल आएगा या नहीं आएगा। तो इसको वेरीफाई करने के लिए अब हम क्या करेंगे, जो हमारा ये हम ये हमारा रिमाइंडर प्लस में आया है और जो हमारा क्योसेंट मल्टीप्लिकेशन में आया है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाएंगे और उसमें थ्री ऐड करेंगे। अगर वो इसके इक्वल आ जाता है फिर तो हमारा वेरीफाई है, अगर नहीं आता तो इसका मतलब यहाँ पे डिवीजन एल्गोरिथम हमारा वेरीफाई नहीं हो रहा। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, पहले हम जो x माइनस टू है, पहले अब हमें पता है बोर्ड मास के अकॉर्डिंग हम क्या काम पहले करते हैं, अगर ब्रैकेट हो तो ब्रैकेट, अगर ऑफ हो तो ऑफ को मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं, डिवाइड हो तो उसको मल्टीप्लाई में चेंज करके लेके आते हैं, अगर मल्टीप्लाई हो तो पहले मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले मल्टीप्लिकेशन करेंगे, क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन और एडिशन है हमारे पास सिर्फ, तो हम ये ये काम करेंगे पहले। तो यहाँ से क्या करेंगे, पहले ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, ये इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, इसके साथ भी, फिर टू भी हमारा इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा, इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा और इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ से हमने पहले x के साथ किया, यहाँ पे क्या आया x की क्यूब, फिर यहाँ से किया हमारे पास क्या आया एक्स स्क्वेयर, फिर यहाँ से किया, यहाँ से क्या आया माइनस एक्स, फिर टू के साथ किया माइनस टू और ये माइनस का था, माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे, तो प्लस यहाँ से कितना आएगा हमारे पास प्लस टू एक्स स्क्वेयर और यहाँ से प्लस टू एक्स, यहाँ से प्लस टू, ठीक है। तो ये यहाँ पे नेगेटिव आएगा क्योंकि ये यहाँ पे पॉजिटिव था और ये नेगेटिव था, तो ये टर्म हमारी क्या आएगी, नेगेटिव आएगी, लेकिन ये दोनों माइनस के थे तो ये दोनों प्लस के हो जाएंगे, और प्लस में हमारे पास क्या था थ्री। तो अगर अब देखा जाए यहाँ पे एक्स की क्यूब एक ही है हमारे पास, अभी एक्स स्क्वेयर ये भी है और यहाँ से टू एक्स स्क्वेयर भी है, तो इन दोनों को जब ऐड करेंगे तो ये बनेगा थ्री एक्स स्क्वेयर। यहाँ से माइनस एक्स ये है, माइनस टू एक्स ये है, तो जब इन दोनों को ऐड करेंगे तो यहाँ से बनेगा माइनस थ्री एक्स। अब यहाँ से टू एक्स स्क्वेयर ये है ये तो हो चुका है। अब यहाँ पे टू ये है और फाइव ये है, थ्री ये है, तो टोटल सम करने के बाद क्या बना, फाइव बन गया। अब यहाँ पे देखो ये हमारी सेम वही इक्वेशन है जो यहाँ पे हमने स्टार्टिंग में ली थी, बस इसको क्या किया इन्होंने रीअरेंज, ये हमारी जब हम क्या करते हैं जो मैक्सिमम पावर है स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखते हैं तो ऐसे लिखते हैं कि पहले बड़ी पावर वाली टर्म आएगी फिर छोटी पावर वाली, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इन्होंने स्टैंडर्ड फॉर्म में दे नहीं रखा था, तो जब हमने इसकी स्टैंडर्ड फॉर्म ली थी तो ये ली थी हमने स्टैंडर्ड फॉर्म, आप मैच करके देख सकते हो यहाँ से बिल्कुल हमारी सेम वैल्यू आ रही है। तो ये था हमारा आज का क्वेश्चन, जो हमारा क्या था एग्जाम्पल था, एट्थ एग्जाम्पल था जो हमने यहाँ पे डिस्कस किया। ये हम क्यों, क्यों डिस्कस कर रहे हैं, इससे हमारा क्या होगा, जो 2.3 एक्सरसाइज है वो हम आसानी से कर सकते हैं। तो इसलिए हमने पहले क्या किया था, सिक्स्थ जो हमारा एग्जाम्पल था वो डिस्कस किया था, फिर हमने सेवन्थ एग्जाम्पल डिस्कस किया और आज हमने एट्थ एग्जाम्पल डिस्कस किया। तो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करना बिल्कुल मत भूलें, जिससे आपको मेरी वीडियोज़ की हर नई नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको मेरे चैनल पर ऐसे ही जो सिक्स्थ से लेके ट्वेल्थ क्लास के मैथ की हर चैप्टर से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी टाइम टू टाइम। और साथ में ही आपको कुछ कंसेप्ट फिजिक्स से रिलेटेड भी यहाँ पे ज़रूर मिलेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye and all the best.